हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel VK Gupta tutorials में। आज मैं आपके लिए SCIENCE का TOP-50 QUESTIONS PART-5 लेकर आया हूँ, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस वीडियो का Pdf file डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन विद्युत धारा का सबसे अच्छा चालक है? तो चांदी जो है विद्युत धारा का सबसे अच्छा चालक है। क्या? चांदी विद्युत धारा का सबसे अच्छा चालक है। चांदी का संकेत कितना होता है? तो Ag, ठीक है। चांदी का संकेत क्या होता है? Ag, और इसका परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर 47 होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, वायु में कौन सी गैस की मात्रा सबसे अधिक है? तो वायु में नाइट्रोजन गैस की मात्रा सबसे अधिक है। कितना परसेंट पाया जाता है? 78%, ठीक है। वायु में नाइट्रोजन गैस की मात्रा सबसे अधिक है, कितना परसेंट पाया जाता है? 78%। सवाल ये भी पूछता है कि वायु में ऑक्सीजन कितना परसेंट पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है 21%। अगर आपसे कार्बन डाइऑक्साइड पूछ दे तो 0.03% पाया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में, ठीक है। नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21%, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03%, ठीक है। नेक्स्ट है 3 नंबर, कौन सा रोग बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है? तो टाइफाइड जो है बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है। टाइफाइड रोग बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है, ठीक है। नेक्स्ट है 4 नंबर, मधुमेह रोग किससे प्रभावित करता है? तो मधुमेह रोग जो है अग्नाशय को प्रभावित करता है। किससे प्रभावित करता है? मधुमेह रोग अग्नाशय को प्रभावित करता है। सवाल ये भी पूछता है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 5 नंबर, ठीक है। देखिए 5 नंबर सवाल बोल रहा है, तड़ित चालक की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो तड़ित चालक की खोज बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा तड़ित चालक की खोज किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है 6 नंबर, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य तत्व कौन-कौन है? तो पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य तत्व है लाइम, सिलिका और एलुमिना। कौन-कौन है? लाइम, सिलिका और एलुमिना पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य तत्व है, ठीक है। नेक्स्ट है 7 नंबर, एसी को डीसी में बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का, ठीक है। नेक्स्ट है 8 नंबर, मृग तृष्णा बनने का क्या कारण है? तो मृग तृष्णा बनने का कारण है पूर्ण आंतरिक परिवर्तन। क्या है? मृग तृष्णा बनने के कारण है पूर्ण आंतरिक परिवर्तन, ठीक है। नेक्स्ट है 9 नंबर, ठीक है। 9 नंबर है, भोजन का पाचन किससे प्रारंभ होता है? तो भोजन का पाचन मुख गुहा से प्रारंभ होता है। कहाँ से प्रारंभ होता है? भोजन का पाचन मुख गुहा से प्रारंभ होता है, ठीक है। नेक्स्ट है 10 नंबर, सबसे अधिक तन्य तत्व कौन है? तो सबसे अधिक तन्य तत्व है सोना। कौन है? सोना सबसे अधिक तन्य तत्व है। सोना का संकेत होता है AU, ठीक है, और इसका एटॉमिक नंबर यानी परमाणु संख्या 79 होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है 11 नंबर, कौन सबसे कम आग पकड़ने में प्रवृत्त है? तो नाइलॉन, ठीक है। नाइलॉन जो है सबसे कम आग पकड़ने में प्रवृत्त है।
नेक्स्ट है बारह नंबर, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है किसके द्वारा? तो प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है तरंगदैर्घ्य के द्वारा। किसके द्वारा? तरंगदैर्घ्य के द्वारा प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है। नेक्स्ट है तेरह नंबर, यानी थर्टीन नंबर। थर्टीन नंबर है सार्स क्या है? तो सार्स जो है विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी। क्या है? सार्स विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी है, ठीक है। नेक्स्ट है चौदह नंबर, सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन। कौन है? चीन जो है सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। चीन की राजधानी क्या है? तो चीन की राजधानी है बीजिंग और वहाँ का राष्ट्रपति है शी जिनपिंग, ठीक है। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर, ज्योति तीव्रता की इकाई क्या है? तो ज्योति तीव्रता की इकाई होती है कैंडेला। क्या होती है? ज्योति तीव्रता की इकाई कैंडेला होती है। नेक्स्ट है सोलह नंबर, खून की कमी से कौन सा रोग होता है? तो खून की कमी से एनीमिया रोग होता है। कौन सा रोग होता है? अगर आपके बॉडी में खून की कमी है तो समझ लीजिए कि आपको एनीमिया रोग है, यानी कि खून की कमी से एनीमिया रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है सत्रह नंबर, सत्रह नंबर सवाल बोल रहा है, सत्रह नंबर सवाल है, वर्षा की बूंदें किसके कारण गोलाकार होती है? तो वर्षा की बूंदें जो है पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है। किसके कारण? वर्षा की बूंदें पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है, ठीक है। नेक्स्ट है अठारह नंबर, स्टेनलेस स्टील में क्या उपस्थित रहता है? तो स्टेनलेस स्टील में क्रोमियम, आयरन, निकेल और कार्बन, ठीक है। स्टेनलेस स्टील में क्रोमियम, आयरन, निकेल और कार्बन उपस्थित रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। कौन सा रोग होता है? इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। नेक्स्ट है बीस नंबर, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। कौन सा रोग होता है? आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर सवाल है, किस रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता? तो हीमोफीलिया रोग में, ठीक है, हीमोफीलिया रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है। नेक्स्ट है बाईस नंबर, कुपोषण में सबसे अधिक किसकी कमी होती है? तो कुपोषण में सबसे अधिक प्रोटीन की कमी होती है। किसकी कमी होती है? प्रोटीन की, ठीक है। नेक्स्ट है तेईस नंबर, दूध को किस ताप पर पाश्चुरित किया जाता है? तो दूध को बासठ डिग्री सेल्सियस पर पाश्चुरित किया जाता है। कितने डिग्री सेल्सियस पर? बासठ डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है। नेक्स्ट चौबीस नंबर, हड्डियों तथा सीमेंट में कौन सा तत्व समान रूप में पाया जाता है? तो हड्डियों तथा सीमेंट में कैल्शियम समान रूप में पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कैल्शियम, और कैल्शियम का संकेत होता है सी ए और इसका एटॉमिक नंबर परमाणु, परमाणु संख्या ट्वेंटी होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पच्चीस नंबर।
पच्चीस नंबर सवाल है, ध्वनि का वेग सबसे अधिक किसमें होता है? तो ध्वनि का वेग सबसे अधिक होता है इस्पात में। किसमें होता है? ध्वनि का वेग सबसे अधिक इस्पात में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है छब्बीस नंबर, बच्चे का लिंग निर्धारण किसके द्वारा किया किया जाता है? यानी बच्चे का जो लिंग निर्धारण होता है किसके द्वारा होता है? तो पिता के गुणसूत्र के द्वारा, ठीक है। पिता के गुणसूत्र के द्वारा बच्चे का लिंग निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर, जीवन रक्षक हार्मोन्स किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो जीवन रक्षक जो हार्मोन्स है वो एड्रेनल ग्रंथि से स्रावित होते हैं। किसके, कौन सी ग्रंथि? एड्रेनल ग्रंथि से जीवन रक्षक हार्मोन्स स्रावित होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर, आर एच फैक्टर का संबंध किससे है? तो आर एच फैक्टर का संबंध रक्त से है। किससे है? आर एच फैक्टर का संबंध रक्त से है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन नंबर सवाल, यानी उनतीस नंबर सवाल, मनुष्य के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो मनुष्य के हृदय में चार प्रकोष्ठ होते हैं। कितने प्रकोष्ठ होते हैं? चार, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी नंबर, अंडा में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? तो अंडा में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। कौन सा vitamin? Vitamin C. Vitamin C की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। अब विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। नेक्स्ट है इकतीस नंबर, प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम द्वारा होता है? तो प्रोटीन का जो पाचन है वो पेप्सिन के द्वारा होता है। पेप्सिन एक एंजाइम है जो प्रोटीन का पाचन करता है, ठीक है। नेक्स्ट है बत्तीस नंबर, जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तैंतीस नंबर, तैंतीस नंबर सवाल है, दर्द दूर करने वाली दवाई क्या कहलाती है? तो दर्द दूर करने वाली दवाई एनाल्जेसिक कहलाती है। क्या कहलाती है? एनाल्जेसिक दर्द दूर करने वाली दवाई कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट है चौंतीस नंबर, प्रोटीन किससे बने होते हैं? तो प्रोटीन जो है अमीनो अम्ल के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? प्रोटीन अमीनो अम्ल के बने होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पैंतीस नंबर, दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो दूध में लैक्टोज पाई जाती है। क्या पाई जाती है? दूध में लैक्टोज पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है छत्तीस नंबर, रानी खेत बीमारी किससे संबंधित है? जो रानी खेत बीमारी है मुर्गियों में होती है, ठीक है, यानी कि मुर्गियों से संबंधित है। रानी खेत बीमारी मुर्गियों से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है thirty seven number, thirty seven number है एंटीबायोटिक्स किससे नष्ट करते हैं? तो एंटीबायोटिक्स जो है बैक्टीरिया को नष्ट करते हैं। किसे नष्ट, किसे नष्ट करते हैं? बैक्टीरिया को। एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया को नष्ट करते हैं। नेक्स्ट है अड़तीस नंबर, अंडाणु का निषेचन किसमें होता है? तो अंडाणु का निषेचन जो है फिलोपियन ट्यूब में किया जाता है। किसमें किया जाता है? अंडाणु का निषेचन फिलोपियन ट्यूब में किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है उनचालीस नंबर, कोबाल्ट सिक्सटी क्या उत्सर्जित करता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी जो है गामा किरणें उत्सर्जित करती है। कौन सी किरण उत्सर्जित करती है? गामा किरणें, ठीक है। कोबाल्ट सिक्सटी गामा किरणें उत्सर्जित करती है।
नेक्स्ट है चालीस नंबर, प्रत्येक किडनी का भार कितना होता है? तो प्रत्येक किडनी का भार 140 ग्राम होता है। कितना होता है? प्रत्येक किडनी का भार 140 ग्राम होता है, ठीक है। नेक्स्ट है इकतालीस नंबर सवाल, 41 नंबर, 41 नंबर है, कीटाणुनाशक के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है? तो कीटाणुनाशक के रूप में बिरंजक चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। क्या प्रयोग किया जाता है? कीटाणुनाशक के रूप में बिरंजक चूर्ण का, ठीक है। नेक्स्ट है बयालीस नंबर, रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? तो रक्त का पचपन परसेंट भाग जो होता है प्लाज्मा, ठीक है, रक्त का पचपन परसेंट भाग प्लाज्मा होता है। नेक्स्ट है तैंतालीस नंबर, श्वसन क्रिया के फलस्वरूप किसका निर्माण होता है? तो श्वसन क्रिया के फलस्वरूप ऊर्जा का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? ऊर्जा का, ठीक है। नेक्स्ट है चौवालीस नंबर, हीटर का तार किसका बना होता है? तो हीटर का तार जो है नाइक्रोम का बना होता है। किसका बना होता है? हीटर का तार नाइक्रोम का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है पैंतालीस नंबर, पैंतालीस नंबर सवाल है, प्रकाश का सबसे अच्छा प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो प्रकाश का सबसे अच्छा प्रवर्तक समतल दर्पण को माना जाता है। किसे माना जाता है? समतल दर्पण को, ठीक है। समतल दर्पण को प्रकाश का सबसे अच्छा प्रवर्तक माना जाता है। नेक्स्ट है छियालीस नंबर, इंद्रधनुष के बीच में कौन सा रंग होता है? तो इंद्रधनुष के बीच में हरा रंग होता है, ठीक है। कौन सा रंग होता है? इंद्रधनुष के बीच में हरा रंग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है सैंतालीस नंबर, प्रकाश का प्रकीर्णन किस पर निर्भर करता है? तो जो प्रकाश का प्रकीर्णन है वो तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? प्रकाश का प्रकीर्णन तरंगदैर्ध्य के ऊपर निर्भर करता है। नेक्स्ट है अड़तालीस नंबर, ब्लैक होल का सिद्धांत किसने दिया था? तो ब्लैक होल का सिद्धांत ए एस चंद्रशेखर ने दिया था। किसने दिया था? ब्लैक होल का सिद्धांत ए एस चंद्रशेखर ने दिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं उनचास नंबर, उनचास नंबर सवाल है, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? तो मधुमक्खी पालन एपीकल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है? मधुमक्खी पालन एपीकल्चर कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है पचास नंबर और आज का लास्ट सवाल, हमारे जीभ का कौन सा भाग जो मीठा स्वाद देता है? तो हमारे जीभ का अग्रभाग जो है मीठा स्वाद देता है। कौन सा भाग? अग्रभाग, ठीक है। हमारे जीभ का अग्रभाग मीठा स्वाद देता है। और आपके लिए एक सवाल है, इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है, ठीक है। इसका आप आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करके बताना है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जय हिंद, जय भारत।